हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहां पर बात कर रहे हैं Nissan magnite XV variant की। इसमें क्या फीचर्स मिलेंगे और इसके क्या प्राइस रहने वाले हैं, वो सारी चीज़ इसी वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी। वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इंजन इसके अंदर B four D one point zero N A petrol engine नौ सौ निन्यानवे सी सी में मिल जाता है, जो कि पावर जनरेट करता है इकहत्तर पॉइंट जीरो बी दो बी एच पी बासठ सौ पचास आर पी एम पर, और टॉर्क वहीं पर छियानवे एन एम पावर जनरेट करता है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर मिलेगा। अगर डिमेंशन कैपेसिटी की बात करें तो लेंथ उनतालीस सौ चौरानवे एम एम, विड्थ सत्रह सौ अट्ठावन, हाइट पंद्रह सौ बहत्तर एम एम, पाँच लोगों के बैठने की सीट मिल जाती है इसमें, और ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी है, दो सौ पाँच एम एम का बड़ा ग्राउंड क्लियरेंस इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। व्हील साइज बड़ा मिल जाता है सोलह इंच का, तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अगर फ्रंट लुक की बात करें तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा फ्रंट लुक इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। बीचों बीच में निसान का लोगो, क्रोम के बड़े बड़े पार्ट्स लगे हुए हैं फ्रंट में, ग्रिल में, तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर मिल जाती हैं। अगर ऊपर से देखें तो कुछ इस टाइप से रूफ रेल भी ऊपर की साइड में आपको देखने को मिल जाएंगी। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा लुक इस कार का मिलता है, बजट भी काफ़ी कम है, कम प्राइस में मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अगर यहीं पर दिखाता हूं मैं आपको तो निसान का लोगो कुछ इस टाइप से क्रोम के साथ में मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो कुछ इस टाइप से मिल जाएगा। क्रोम के काफ़ी बड़े पार्ट्स इसमें लगे हुए हैं। ब्लैक कलर की यहाँ पर आपको जो है ग्रिल भी देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाती हैं, ये इस टाइप से। अगर नीचे की साइड में देखें तो स्किड प्लेट लगी हुई है डिफरेंट कलर में। नीचे की साइड में ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी बड़ा दो सौ पाँच एम एम का मिल जाता, ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर आसानी से जा सकती है। क्रोम के सही पार्ट हैं, एल ई डी डी आर एल मिल जाते हैं, और इस कार के अंदर आपको हेलोजन लाइट आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको मिल जाती हैं। यहाँ पर डी आर एल मिल जाएंगे, तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब हम ऊपर देखते हैं तो इसमें वाइपर की बात मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ऊपर की साइड में तो दो वाइपर मिल जाते हैं, क्योंकि क्विड के अंदर एक वाइपर आता है। तो ये सारी चीज़ मिल जाती हैं। बड़ा व्हील साइज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, आप ये देख सकते हैं। एलॉय व्हील, निसान का लोगो, फ्रंट में डिस्क ब्रेक, तो ये चीज़ मिलती है। क्लाइडिंग मिलती है ऊपर की साइड में, टायर के ऊपर के साइड में क्लाइडिंग ये आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर देखते हैं तो कुछ इस टाइप से magnite लिखा हुआ है, Nissan magnite, O R V M मिल जाते हैं ब्लैक कलर में, इंडिकेटर इन्हीं पर मिल जाएंगे। क्रोम वाले हैंडल, ये कुछ इस टाइप से, कीलेस एंट्री यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ इस टाइप से ओपन करते हैं। डुअल टोन में गेट मिलता है, चारों पावर विंडो मिलती हैं। और ये आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लुक हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ से लॉक अनलॉक कर सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार। यहाँ से डिफरेंट में हैंडल मिल जाता है कलर में। यहाँ से O R V M set कर सकते हैं। चारों power window, electric fold, O R V M इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे।
नीचे की साइड में स्पेस, बोतल होल्डर और स्पीकर का ऑप्शन मिल जाएगा। सीट की अगर बात करें तो सीट कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी, आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं आप। तो ये चीज़ है, ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ इस सीट के अंदर आपको मिल जाएगी। हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, हेडरेस्ट एडजस्टेबल है और सीट बेल्ट मिल जाती है। यहाँ पर देखेंगे फ्यूल टैंक ओपन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तीन पैंडल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ मिल जाती है। लाइटों को सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो डुअल टोन में पूरा आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। तो वो कितना अच्छा डैशबोर्ड यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं। तो अंदर बैठ जाते हैं। अंदर बैठने के बाद यहाँ पर एसी वेंट आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर कुछ इस टाइप से पूरा मीटर आपको देखने को मिलेगा। बड़ा मीटर इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। डोर ओपन है तो वो भी बता रहा है। फ्यूल का माइलेज सारी चीज़ इसमें आपको मिल जाएगी, कितना फ्यूल गाड़ी के अंदर है, कितने किलोमीटर चल सकती है, वो सारी चीज़ यहाँ से आप इंडिकेटर पासिंग दे सकते हैं, इंडिकेटर चला सकते हैं और इधर की साइड से वाइपर चला सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो निसान का लोगो, एयरबैग मिल जाता है और यहाँ पर स्टीयरिंग पर कंट्रोल आ जाएंगे दोनों साइड में कुछ इस टाइप से। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी और यहाँ पर वॉइस कमांड का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा। एडजस्टेबल स्टीयरिंग है, ये कुछ इस टाइप से अपनी आवश्यकता के अनुसार आप एडजस्ट कर सकते हैं इसको। और यहाँ पर देखेंगे तो एसी वेंट मिल जाता है और यहाँ पर टच स्क्रीन सिस्टम आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा आठ इंच का टच स्क्रीन सिस्टम मिल जाता है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, यहाँ से आप जो है इंडिकेटर को जला सकते हैं, यहाँ से लॉक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक एसी इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ मिल जाती है। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है कि ऑटोमेटिक एसी हमें मिल जाता है। और कुछ स्पेस मिलने के बाद यहाँ पर इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाएगा। नीचे की साइड में स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर लीवर मिल जाते हैं, cup holder, seat belt connect करने का ऑप्शन, यहाँ पर आपको मिरर मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ मिल जाती है, लाइटें मिल जाती हैं, सनवाइज़र मिल जाते हैं और यहाँ पर मिरर भी मिल जाता है। सनवाइज़र पर पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल मिल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें इंटीरियर में आपको फ्रंट में ही देखने को मिल जाएंगी, जो कि काफ़ी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं कम प्राइस के अंदर। तो ये सारी चीज़ें। अब हम दूसरी साइड में चलेंगे और वहाँ पर देखेंगे कि और हमें क्या फीचर्स मिलते हैं को ड्राइवर साइड में। तो एक बार गेट को भी ओपन करते हैं और दूर से अगर देखते हैं तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर हमें एलॉय व्हील का देखने को मिल जाता है। गेट को ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से पूरा गेट सेम मिलेगा और यहाँ पर चारों पावर विंडो की जगह एक पावर विंडो हो जाती है और यहाँ पर एयरबैग मिल जाता है। ये कुछ इस टाइप से देखेंगे तो इसमें लाइट मिल जाती है ग्लव बॉक्स के अंदर और काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स इस कार के अंदर हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर adjustable headrest, seat belt same चीज़ मिलती है और ये सारा आप जो है पूरा देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लुक में हमें देखने को मिल रहा है। और ये पीछे वाला गेट भी सेम गेट मिल जाएगा, इसमें भी कुछ स्पेस और स्पीकर, पावर विंडो का ऑप्शन, अंदर की साइड में स्पेस देख रहे हैं आप, काफ़ी अच्छा स्पेस हमें देखने को मिल जाता है। मेरे हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है। सभी पीछे की साइड में आर्मरेस्ट और यहाँ पर कप होल्डर और हेडरेस्ट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। पीछे की साइड में बैठ लेते हैं। बैठने के बाद कुछ स्पेस इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। तो कितना ज़्यादा स्पेस हमें इस कार के अंदर देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ मिलती हैं। यहाँ पर लाइट मिल जाती है, पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल, क्वार्टर ग्लास मिल जाते हैं पीछे की साइड में और ये पीछे की साइड में स्पेस। अगर इसके सेफ्टी फीचर की बात करें तो एबीएस सिस्टम मिलता है, सेंट्रल लॉकिंग मिल जाती है, power door lock, child safety door lock, anti thief alarm, दो airbag, seat belt warning, tyre pressure monitor भी इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा। और इस कार के अंदर crush sensor, engine check warning, EBD जैसे फंक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। इसमें आपको rear camera, speed alert, speed sensing, auto door lock, hill assist और ऑटो डोर अनलॉक जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। पीछे वाले आप जो ये व्हील देख रहे हैं इसके अंदर ड्रम ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे, क्लाइडिंग मिल जाएगी, एलईडी टेल लाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। वाइपर मिल जाता है, पीछे magnite लिखा हुआ मिल जाएगा, Nissan का लोगो देखने को मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर डिफॉगर मिल जाएगा, पीछे बैक लाइट, स्पॉइलर और ये आप देख रहे हैं तो शार्कफिन एंटीना भी इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। पीछे डुअल टोन में पूरा बम्पर देखने को मिलेगा, पार्किंग सेंसर, रिफ्लेक्टर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी अच्छा है। आप ये देख रहे हैं तो पीछे की साइड से नीचे से कुछ इस टाइप से गाड़ी देखने को आपको मिलेगी। बड़ा बूट स्पेस इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा। 336 लीटर का बूट स्पेस इस कार के अंदर मिल जाता है। पार्सल ट्रे मिल जाती है, लाइट मिल जाती है और यहाँ पर स्टपनी का नीचे की साइड में टायर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर ही देखने को मिल जाती हैं। तो काफ़ी अच्छा लुक हमें यहाँ पर सारा देखने को मिलता है। और आप बता सकते हैं कमेंट करके कि आपको ये कार कैसी लगी। फ्यूल टैंक राइट साइड में आपको मिलेगा जो कि 40 लीटर का है और माइलेज देती है 18.75 किलोमीटर का, जो कंपनी दावा करती है। तो माइलेज भी काफ़ी अच्छा ये कार आपको देगी। मार्केट में 15, 16, 17 तक माइलेज आराम से निकाल देगी। तो ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी। मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे फीचर्स इस कार के अंदर मिल जाएंगे। और इस कार के अंदर अगर देखा जाए तो कम पैसों में ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं मेरे हिसाब से। आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये कार कैसी लगी। एक बार ओपन कर लेते हैं इधर का गेट और कुछ इस टाइप से सारी प्रोफाइल सेम देखने को मिलेगी, इसमें कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलेगा। सिंपल ग्लास मिल जाते हैं चारों विंडो के, तो ये सारी चीज़ मिल जाती है। अगर हम बात करें इस कार के प्राइस की, क्या क्या प्राइस रहने वाले हैं, तो इस कार के एक्स शोरूम कीमत सात लाख बयासी हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं पर ऑन रोड प्राइस बात करें तो आठ लाख चौरासी हज़ार रुपये के समथिंग ये कार डिस्काउंट के बाद आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।